हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोगों को बढ़िया होना भी चाहिए। आप लोगों की बेल विशेष के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपकी शुभकामनाओं के कारण मेरी लंका और अच्छे से लग चुकी है। अभी तक गला ही खराब था, थोड़ा बुखार आती थी, अब पूरी की पूरी आ रही है। इस कदर आ रही है कि जा ही नहीं रही है। मैं यहाँ बुखार से चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूँ, I hate you, I hate you, I hate you. और बुखार सुन रही है, okay, I hate you, I hate you, I hate you. गरम पे गरम करके, गरम पे गरम करके तंदूरी चिकन बना दिया है। इसीलिए तुम अपनी शुभकामनाएं अपने पास रखो, मुझे तुम्हारी बेल विशेष की कोई जरूरत नहीं। ऐसा लग रहा है भगवान की बजाय शैतान सुन रहा है, जो तुम मांग रहे हो उसका उल्टा करके दे रहा है साला। आ जाओ चलते हैं पिछले एपिसोड पे। काफी खतरनाक एपिसोड था। था कैसा था? था क्या वो? हाँ, बैटल एंड हो चुका था। बैटल हो, एंड होने के बाद जो जिंग कैंग होता है वो कहता है कि देखो यार, ऐसा है कि डिवाइन स्लेव लेने की क्या जरूरत है, अपन कोपचे में चल के मैटर सॉल्व कर लेते हैं, है ना जोंगो? जो देखकर जोंगो कहता है अरे यार जिन कैंग भैया आपके पास तो बहुत सारे पावरफुल स्लैब्स हैं, ये वाला हमको दे दो यार, देखो का है हमारे पास है नहीं और वीक लोग हम तो हमको चाहिए होता है। जो देखकर जिन कैंग कहता है जोंगू ये मत सोचो कि तुम यहाँ कुछ भी कर सकते हो, बाहर मिल लेना नौ से बारह के बाद, तुम्हारी हड्डी तोड़ के कबड्डी खेल लेंगे। जो देखकर जोंगू कहता है हाँ, हाँ, बाहर देख लेंगे एक दूसरे को, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जिसके बाद यहाँ पे ये अपना मुंह मोड़ के निकल जाता है। बाहर निकलने के बाद जब जोंगू देखता है तो वहाँ पे युआन होती है। युआन यहाँ पे जो यान को काफ़ी बारीकी से देख रही होती है। यह प्यार मोहब्बत वाली बात नहीं है, युआन बस इसलिए देख रही है क्योंकि उसे पता है कि जो यान कौन है। दूसरे युआन को भी शक हो चुका होता है बट कंफर्म नहीं था। जिसके बाद ये स्लेब हॉल पे पहुंचते हैं। स्लेब हॉल से निकलकर ऑल सेंट डेमन रियलम पे पहुंच जाते हैं, जहां पे ये एक्सचेंज करते हैं अपने पॉइंट्स को। जहाँ युआन टेन कोई लक पिल लेता है और एक लेता है फायर स्प्रेड सोल। हालांकि यहाँ पे जो ने काफ़ी सारे तगड़े तगड़े मैटर देखे थे और मटेरियल देखे थे, उनमें से एक थी शायद अपने जो क्या नाम था चूतिए का, आ, ओ, उम, उम, ए, आ, ओ, हाँ गोयान, उसकी बॉडी का शायद पार्ट आर्ट या फिंगर इंगर जो ने देखी थी। जो देखकर जॉन कहता लगता है मुझे और कंट्रीब्यूशन पॉइंट गैदर करने पड़ेंगे। जिसके बाद जॉन यहाँ पे फॉर्चून केव की तरफ निकल पड़ता है और झोंगू सभी लोग जो देखकर कुछ बंदे भी उस तरफ जाते हुए कहते हैं अब मजा आएगा, चलो चलते हैं देखने के लिए, अच्छा सीन होना चाहिए। तो आई होप कि इस एपिसोड में देखने के लिए कुछ अच्छा सीन होगा। तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो इसी टाइम पे एपिसोड की स्टार्टिंग के अंदर हमें दिखाया जाता है एक अलग प्लेस का जगह, प्लेस तो जगह एक ही होता है चूतिया, हेवन डेमन रियलम। और एक केव में एक फिगर खड़ी हुई होती है जिसके हाथ में एक टूटी हुई लाइफ सील होती है, जो देखकर वो तुरंत ही कहता है मर गया, लेकिन ये कैसे हो सकता है। यहाँ पे इसकी बॉडी कांप रही होती है और इसे बिलीव नहीं हो रहा होता कि यह कैसे हो सकता है, इम्पॉसिबल चीज पॉसिबल कैसे हुई। तभी अचानक एक आवाज आती है, निंगियाओ तुम क्या कर रहे हो। और जैसे ये आवाज आती है निंगियाओ, जो उदास होता है वो तुरंत ही इस जेड स्लिप को वापस रख लेता है, जो कि light jet, life jade slip थी।
और तुरंत ही अपना सेलाते हुए कहता है, मास्टर आ, कुछ नहीं। जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है, तैयार रहो, हम जल्दी यहाँ से जा रहे हैं। जो सुनकर निंग्याओ जल्दी से सेलाता है और अपने दांतों को भींच लेता है। अब तक निंग्याओ को विश्वास नहीं था कि यह सच है या झूठ, कि तियानसुन वास्तव में इतनी पावरफुल बैटल पावर के बाद भी इतनी आसानी से कैसे मारा जा सकता है। यहाँ तक कि अंत में निंग्याओ को अभी भी ये पता नहीं था कि दो reputed nine star emperor immortal जो कि एक बार गॉड इमोर्टल लेवल तक पहुंच चुके थे, वो आखिरकार ऐसी हालत में कैसे आ सकते हैं और उनका अंत ऐसा कैसे हो सकता है। वो तुरंत ही कहता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो कौन है, मेरे द्वारा गॉड इमोर्टल लेवल तक पहुंचने के बाद वो निश्चित तौर पर मार दिया जाएगा। निंग्याओ ने अपनी मुट्ठी मार ली होती है दीवार पर। निंग्याओ यहाँ कसकर अपनी मुट्ठी दीवार पर मारता है। अच्छा नहीं लग रहा है यार, साला कौन सा बहन का घोड़ा था जिसने इस बर्ड को भी बर्बाद कर दिया। मार रहा है तो मार रहा है, मैं रोक नहीं सकता, गंदी चीज है। वो तुरंत ही कहता है, हालांकि तब तक कोई समस्या नहीं होगी, लेकिन मैं अभी ये पता लगा सकता हूँ कि हुआ क्या। निंग्याओ के दिल में जो गुस्सा होता है अब वो उसे दबा नहीं पा रहा था। तभी एक आवाज आती है, जिस प्लेस पर हम जा रहे हैं उसे एंसेस्टर गेट कहा जाता है और ये काफी खतरनाक है, इसीलिए तैयार रहें। निंग्याओ के बगल वाले पर्सन ने उसे फिर से धीरे से बोलते हुए चेतावनी दी थी, जो सुनकर निंग्याओ चौंक गया होता है, क्योंकि उसने एशियन गेट के बारे में तब सुना था जब वो आमतौर पर एशियंट इमोर्टल वर्ल्ड के अंदर आया था और उस जेट को कैप्चर करने में लगा हुआ था, लेकिन अंत में वे इसमें एंटर करने में कैपेबल हैं। लेकिन निंग्याओ के दिल में अभी भी काफी ज्यादा भारी एहसास होता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था कि वो एक डिवाइन स्लैब बन चुका है। हालांकि तियानसुन का सफाया हो चुका है, लेकिन निंग्याओ के लिए ये अभी भी एक बड़ा झटका था कि दुनिया में आखिरकार कौन ऐसी औलाद है जो तियानसुन को मार सकती है, जबकि उसके पास एजोर हार्ट है, क्योंकि जब तक उसका हार्ट डिस्ट्रॉय नहीं होगा वो अपनी बॉडी को वापस से रिक्रिएट कर लेगा, तो बैटल में मारा जाना इम्पॉसिबल है। जहां तक कि हैवीली इंजर्ड हो जाना वो समझ में आता है। वो तुरंत ही कहता आखिरकार ये है कौन। निंग्याओ ने अपने दांतों को कसकर जकड़ लिया होता है और मुट्ठी भींच रखी हुई होती है, जैसे पांचों मुट्ठियों के बीच में क्लिक की आवाज आ रही होती है और किलिंग इंटेंट चारों तरफ फैल रहा होता है। तभी आवाज आती है, निंग्याओ। बगल का आदमी गुस्से में चिल्लाता है और निंग्याओ तुरंत ही अपने गुस्से को दबाकर पूंछ से कोड़कर भीगी बिल्ली की तरह शांत होकर आ जाता है। वो तुरंत ही कहता है, तियानसुन को मारने में कैपेबल होने के कारण मुझे लगता है तियानसुन को मारने वाला आसान नहीं होना चाहिए, ना ही उसके लिए आसान होना चाहिए जिसने तियानसुन को मारा। हालांकि निंग्याओ यहाँ पे घबराया होता है, लेकिन उसने यह भी सोचा होता है कि मॉर्टल मोस्ट एशियंट वर्ल्ड में आखिरकार ऐसा कौन सा बंदा होगा जो इस लेवल की पावर रखता है। यहाँ तक कि उसे पूरा बिलीव था कि उसकी पावर को देखते हुए बहुत कम लोग थे जो उनके ओरिजिन के लिए खतरा हो सकते थे, यहाँ तक कि वो अपनी मर्जी से यहाँ आकर जो चाहे वो कर सकते थे। लेकिन unexpectedly immortal most ancient world में एंटर करने के बाद उनके खिलाफ साजिश रची गई, उन्हें पकड़ लिया गया और उसके बाद दूसरों का डिवाइन स्लैब बना लिया गया, जिसके बाद तियानसुन के एल लग गए और अब वो इस इमोर्टल मोस्टर वर्ल्ड में भटक रहे हैं। हालांकि निंग्याओ ने एक बार पूरे कॉन्फिडेंस और ट्रस्ट के साथ माना था कि पूरे सेनेक्सी वर्ल्ड में ऐसा कोई भी नहीं जो वास्तव में उसे मार सकता है, लेकिन उस मोमेंट तक तियानसुन की जो लाइफ है अब टुकड़ों में बिखरी हुई है और उसका डेथ बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा था जैसे ये झूठा हो। और भले ही निंग्याओ यहाँ पर क्रॉस लेकर के बैठा था, फिर भी वो अपने मन को पूरी तरीके से शांत नहीं कर सका, क्योंकि अब वो इमोर्टल मोस्ट एशियंट वर्ल्ड में आया तो इस बात पर उसे विश्वास ही नहीं था। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है, जिसके बाद वो फिर से सीन शिफ्ट हो जाता है और हेवन डेमन रियलम के दूसरी ओर हम एक बड़े से फ्लोर को देखते हैं, जिस पर एक बड़ा सा मेहराव होता है और मेहराव के अंदर एक रंगीन वॉर्टेक्स होता है। इसे कहते हैं फॉर्च्यून केव। और इंटर करने के बाद की इसकी कैलकुलेशन टाइम के अकॉर्डिंग की जाएगी और इसमें हर एक दिन का एक हज़ार कंट्रीब्यूशन पॉइंट देना पड़ता है। साथ ही इसमें एंटर करने से पहले आपको कम से कम दस हज़ार कंट्रीब्यूशन पॉइंट देने होंगे। साथ ही एक बार इन पॉइंट्स की लिमिट के पूरा हो जाने के बाद भी अगर आप बाहर नहीं आते तो केव द्वारा आपको जबरदस्ती लात मार के बाहर फेंक दिया जाएगा। यहाँ जोंगू जोयान को हर एक चीज सोल ट्रांसमिशन का यूज करके जोयान को समझा रहा होता है, जो देखकर जोयान कहता है ठीक है, इसमें कोई सरप्राइज की बात नहीं। तभी जोंगू कहता है क्या सीनियर मैं भी इसमें आपके साथ इंटर हो सकता हूँ, मुझे बस एक लक पिल चाहिए। खैर छोड़िए, मुझे मुझे नहीं चाहिए, बस मुझे आप इसमें एंटर होने दीजिए, मैं भी स्ट्रांग बनना चाहता हूँ। और वैसे भी वहाँ पे अगर डिवाइन स्लैब्स को अकेले भेजा जाता है तो ये शक पैदा करेगा और ऐसे लगभग कोई मामले नहीं है जहाँ पे डिवाइन स्लैब को क्रिएशन केव के अंदर इंटर करने की इजाजत दी जाती हो। इसलिए अगर हम एक साथ इंटर करते हैं तो हम कुछ शक को दूर करने में कैपेबल हो सकते हैं। जोंगू काफी ज्यादा अलर्ट होता है, जो देखकर जॉन कहता है ठीक है, अगर आपका प्रदर्शन अच्छा है तो मैं आपको दो कोई लक पिल दे सकता हूँ। यहाँ टेलीपैथी का यूज करके जॉन उसे बता देता है। बेशक ऐसा इसलिए था क्योंकि जोयान ने उसके खिलाफ साजिश नहीं रची थी, ना ही उसने जोयान के खिलाफ। एक दूसरे की ये दोनों काफी मदद कर रहे थे। जहां तक जोंगू के फिजिकल बॉडी की बात है, जोयान का शुरू से ही इसे अपने यूज के लिए जब्त करने की कोई इरादा या मंशा नहीं थी, क्योंकि ऐसे टैलेंट के साथ ये केवल एक यूजलेस क्लोन ही हो सकता है। दोस्तों जोयान की बात को सुनते हुए जोंगू की आंखें आखिरकार चमक उठती है, लेकिन वो तुरंत ही एक्साइटमेंट को दबा देता है और चेहरे पे कोई भी इंप्रेशन शो नहीं करता। आखिरकार फीलिंग्स और एंगर के लिए शांत रहना ही सबसे अच्छी चीज थी जो एक स्ट्रॉन्ग पर्सन के पास होना चाहिए। आखिरकार दूसरों के लिए इसे समझना आसान नहीं है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है हम सभी एक लाख कंट्रीब्यूशन पॉइंट का यूज कर सकते हैं, अगर ऑब्वियसली इनका उपयोग नहीं किया जा सकता पूरा तो ये हमें टाइम के साथ वापस कर दिए जाएंगे। जो देखकर जुआन तुरंत ही अपना सिर हिला देता है। दूसरा जोंगू यहाँ पे जो कि और भी ज़्यादा पावरफुल बनना चाहता था, दूसरों द्वारा रिस्पेक्ट पाना तो छोड़ ही दो, वो चाहता था कि कोई भी उसे परेशान ना करे और वो यहाँ पे फ्रीली सर्वाइव कर सके। और इसके लिए एकमात्र तरीका यही था कि आपको माउंटेन के पीक पर खड़ा होना होगा। जॉन जोंगू के थॉट के साथ एग्री होता है और इसके बाद वो सीधे ही एक लाख कंट्रीब्यूशन पॉइंट का भुगतान करता है। साथ ही जोंगू काफी सीरियस होता है, जिसके बाद जोंगू तुरंत ही कहता है आप यहाँ हमारा इंतजार करेंगे और आप क्रिएशन केव में मेरे पीछे आओ। जोंगू जिन डोंगमिंग और लोंग बियाओ को यहाँ रुकने के लिए कहकर जोयान को अंदर बुला लेता है, जबकि लोंग बियाओ एकदम सदमे से जोयान को देख रहा होता है। तब तक जब तक कि जोयान और झोंगू आगे बढ़कर सीधा ही उस वॉर्टेक्स के अंदर नहीं चले गए। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है क्या वास्तव में झोंगू दाऊजी अभी भी इतने ज्यादा ग्रेटफुल हो सकते हैं, उसके साथ ऐसा व्यवहार किया जा रहा है।
हालांकि लॉन्ग बियाओ काफी ज्यादा कंफ्यूज होता है, जबकि जिन डोंगमिंग बैठने के लिए खुली जगह ढूंढता है और लॉन्ग बियाओ को इग्नोर कर देता है और कहता है कि आप कभी भी गलत नहीं हो सकते। दूसरे जिन डोंगमिंग को उसे इग्नोर करते हुए देखकर लॉन्ग बियाओ केवल क्रॉस लेग करके बैठ सकता था और थोड़ा सा नाराज होकर झुंझला सकता था। हालांकि जोयान और जिन डोंगमिंग जोंगू के इंटर होने के पहले जोंगू ने जोयान को एट कुई लक पिल और एक स्टोन टैबलेट सौंपी थी। साथ ही इन्हें पता था कि इंटर, अ, जोंगू जोयान को यहाँ पे ट्रांसमिशन के साथ बता रहा होता है कि इंटर करने के बाद आप कोई लक पिल को स्वेलो कर सकते हैं और अच्छे लक को प्राप्त कर सकते हैं या नहीं, ये आपके विल पावर और थॉट पर डिपेंड करता है। मैं आपकी इजी सक्सेस की कामना करता हूँ सीनियर। और जोंगू आखिरकार जॉन को वो चीजें बता देता है जो जॉन को जाननी थी। और इस वॉर्टेक्स में एंटर होने के बाद जॉन की आंखें बदल गई होती हैं और अचानक ही एक हवा का झोंका आता है और वो एक अलग ही द्वीप में पहुंच गया होता है और उसके सामने असीम गहरा नीला समंदर होता है। साथ ही जॉन यहाँ जोंगू द्वारा कही गई हर एक बात को फॉलो करता है और कोई लक पिल को निकाल कर उसे स्वैलो कर लेता है, जो यान की बॉडी के अंदर तुरंत ही गर्माहट फैल चुकी होती है और उसे काफी रिलैक्स फील होता है। जॉन अपनी आंखें बंद करता है और खोलता है और उसके बाद उसे पूरी तरीके से बंद कर लेता है। उसके चेहरे पर हल्की सी ठंडी ठंडी हवा चल रही होती है। ऐसा लग रहा होता है कि इस टाइम पे जॉन की सारी थकान दूर हो गई। और जब जोयान ने फिर से अपनी आंखें खोली होती हैं तो वो जिस समंदर के पास बैठकर कल्टीवेट कर रहा होता वो थोड़ा सा पीछे हट गया था और जमीन दिखाई दे रही थी। जहां तक दिखाई दे रहा होता केवल पहाड़ की चोटी से बंजर भूमि और कुछ मेडिसिनल हर्ब्स दिखाई दे रही होती हैं जो सभी जीवित चीजों को न्यूट्रिशन दे रही होती हैं। साथ ही माउंटेन और सी एक टाइम पे बदल रहे होते हैं। साथ ही जॉन काफी लॉन्ग टाइम तक टाइम बीतने के साथ समझने में कैपेबल नहीं था कि आखिरकार ये माउंटेन और सी के बीच का जो ट्रांसफॉर्मेशन है और चेंजेस वो आखिरकार है क्या। लेकिन जॉन एकदम शांत होता है और यहाँ की हल्की हल्की वर्षा को महसूस कर रहा होता है। साथ ही जॉन अपने पैरों के तलवों के साथ आगे की तरफ बढ़ता है। साथ ही आसमान से अचानक ही बर्फ गिरने लग रही होती है और जल्दी देखते ही देखते ये पूरा का पूरा जो प्लेस होता है सफेद हो गया होता है। जिसके बाद जॉन देखता है कि उसकी जो फिगर थी एक ट्राइब के ऊपर मंडरा रही होती है। साथ ही यहाँ पे जैसे ये बर्फ गिरती है तो ये सभी मोर्टल लोग होते हैं जो कि ठंडी और गर्मी के लिए एक रेजिस्टेंस रखते हैं, इसलिए वो इससे इफेक्टिव हो रहे होते हैं। साथ ही भोजन की कमी के कारण और कड़कड़ाती हुई सर्दी के कारण उनके लिए बचना बेहद मुश्किल था। जो देखकर एक आवाज आती, मुखिया हमने सभी को, हमने जितना भी खाना था सब खा लिया है, अब ऐसा लगता है कि हमें शिकार के लिए जाना होगा। साथ ही लॉन्ग टाइम तक भोजन की कमी के कारण इनकी जो बॉडी होती है वो काफी पतली हो गई थी और उसे सहारा देने के लिए पर्याप्त जो फैट या न्यूट्रिशन था बॉडी में बचा ही नहीं। तभी एक बूढ़ा आदमी तुरंत ही अफसोस में से हिलाते हुए कहता है, शिकार बर्फ पहले से ही घुटनों तक आ चुकी है और मैं दस मील भी नहीं चल सकता, तो मैं शिकार करने कैसे जाऊंगा। जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है, लेकिन अगर यह जारी रहा तो हम सभी मौत के मुंह में समा जाएंगे। हमारे पास अभी भी जिंदा रहने और बाहर जाने के लिए एक मौका है। यह हाफ एजेड मैन व्हाइट ईयर छोड़ते हुए तुरंत ही ऐसा कहता है, लेकिन ऑब्वियसली उसे पता था कि आसपास की ठंड को देखते हुए दस मील भी चलना काफी ज्यादा मुश्किल होगा। साथ ही ये ठंडी तीन साल तक चलेगी और ओल्ड मैन ने इनमें से किसी को भी शिकार में जाने नहीं दिया, क्योंकि ओल्ड मैन जानता था कि अगर एक बार ये आइस में चले गए तो इनमें से कोई भी कभी भी पीछे वापस नहीं आ पाएगा। इसलिए यह हाफ एजेड मैन अपने दांतों को पीस सकता था, क्योंकि वो जानता था कि कबीले का जो नेता है, भले ही उसने ऐसा किया हो, लेकिन अब बचने की उम्मीद बहुत कम है। दोस्तों ये भारी बर्फ रुकने का नाम नहीं ले रही, बल्कि ये पहले से ही गिरती जा रही है और घुटनों से अब कमर तक पहुंच चुकी थी। साथ ही ज्यादातर जो लकड़ी के घर होते हैं इस बर्फ में दब गए होते हैं। साथ ही पूरा का पूरा परिवार गर्म रहने के लिए इकट्ठा हो रहा होता है और क्योंकि खाना खाया जा चुका था इसलिए बच्चों के जो चेहरे होते हैं ठंड से लाल हो चुके होते हैं और उनके होंठ बैगनी। अब वो कुछ भी नहीं कह पा रहे थे। जो देख ओल्ड मैन तुरंत ही कहता है सभी तक नहीं रुकी। उसकी आंखें सिकुड़ चुकी होती है और बॉडी काफी ज्यादा हार्ड हो चुकी होती है, यहाँ तक कि वो हिल भी नहीं पा रहा होता। सत्य उसके कमरे से कोई आवाज नहीं आती। सत्य पूरे क्लेन के जो कबीले या ट्राइब के लोग थे, सैकड़ों लोग इस कड़कड़ाती हुई ठंड में जमकर मरने वाले होते हैं। दोस्तों कबीले का लीडर भी तुरंत ही कहता है अफसोस, और आह भरते हुए अपनी आंखें बंद कर लेता है और चुपचाप मौत का इंतजार कर रहा होता है। सौ से अधिक लोग एक साथ इकट्ठा हो चुके होते हैं और कमरे में लगी हुई आग बुझ गई होती है, लेकिन बची हुई जलाऊ लकड़ियां जो होती हैं वो भी जल चुकी होती हैं। एक चीख के साथ दरवाजा ओपन होता है और जल्दी ही पूरा का पूरा कमरा गर्म हो गया होता है। हालांकि अगर कोई ध्यान से देखता तो उन्हें एक शैडो दिखाई देती, लेकिन जब वो ध्यान से देख रहे होते हैं तो देख सकते थे कि जो कमरा है पूरा जल रहा है। साथ ही साथ आसपास की आइस भी मेल्ट हो चुकी है। साथ ही घर के बाहर काफी सारे बड़े-बड़े बीस्टों की लाशें पड़ी हुई है, जो देखकर एक आवाज आती है, मुखिया देवता हमें बचाने आए हैं। भोजन और जलाऊ लकड़ी अचानक अपैर होता हुआ देखकर उन्हें ऐसा ही लग रहा होता कि उनके भगवान ने उन्हें बचा लिया। हालांकि ये सब ऑब्वियसली जोयान द्वारा किया गया था, लेकिन उसकी आंखें एकदम शांत होती है। जिसके बाद जोयान तुरंत ही कहता है ठंडी, सर्दी और गर्मी ये सब कुछ तो गॉड्स के कारण ही होता है, तो आखिरकार इसका कोई ना कोई रीजन तो होना चाहिए। जिसके बाद जॉन उस बंदे को खोजने के लिए निकल पड़ा होता है जिसके कारण यहाँ पे इतना कोल्ड एटमॉस्फेयर फैल गया था। आखिरकार यह सर्दी ताकतवर लोगों के बीच लड़ाई के कारण होनी चाहिए, जिसकी पावरफुल एनर्जी ने आसपास के एटमॉस्फेयर और एटमॉस्फेयर और क्या है भैया, ओ सॉरी, नेचर को चेंज कर दिया था। जिसके बाद जॉन अपने हाथ को उठाता है और चारों तरफ फ्लेम की लपटें उठ चुकी होती है। यहाँ तक कि कई सालों से चली आ रही सर्दी का अब समाधान हो चुका था, जिसमें अनगिनत जीव मारे गए होते हैं। हालांकि यह कोई नियम नहीं है और सभी को लग रहा होता है कि एक एशियन डिजास्टर है या नेचुरल डिजास्टर, लेकिन बेचारों को नहीं पता कि यह भी गॉड्स का ही काम था जिन पर वो विश्वास करते हैं। जिसके बाद जॉन की आंखें सिकुड़ चुकी होती है और अपने सिर के ऊपर वो फ्लेमों को टिमटिमाता हुआ देखता है और अचानक ही आग की लपटों ने जोयान की आंखों को ढक लिया होता है और उसके सामने सब कुछ फ्लेम के समंदर में बदल चुका होता है। यहाँ तक कि अनगिनत बीस्ट जॉन की फ्लेमों में जलकर राख में बदल चुके होते हैं। जिसके बाद जॉन जब ऊपर देखता है तो दो फिगर्स लड़ रही होती हैं। हालांकि जॉन उन्हें क्लियरली तो नहीं देख सकता था, लेकिन जॉन समझ गया होता है कि उसने जो कुछ भी देखा वो कुछ और नहीं बल्कि एल्यूजन था, लेकिन उसने उसे एक ऐसे कोने पर खड़ा कर दिया था जिस पर उसने पहले कभी ध्यान ही नहीं दिया। आखिरकार उसकी फ्लेम की पावर के साथ अगर बैटल स्टार्ट होता और कोई भी पॉइंट में जॉन का थॉट या ध्यान इधर उधर होता है तो ये आसपास के लोगों के लिए काफी बड़ा डिजास्टर होगा। जॉन तुरंत ही कहता है अभी भी कुछ ना कुछ तो कमी है। जिसके बाद जॉन अपने हाथ के एक झटके के साथ ही आसपास की सभी तरफ की फ्लेमों को हरा देता है और सेंटर एरिया में जो दो फिगर लड़ रही होती हैं आखिरकार वो भी गायब हो जाती है। जिसके बाद जॉन आगे वापस से माउंटेन पीक पर आकर क्रॉस लेकर के बैठ गया होता है और टाइम को बीतने देता है, केवल तभी तक जब एक और बैटल स्टार्ट नहीं हो गया होता। जिसके बाद जॉन इन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए और एक्शन लेता है और और ज्यादा शहर यहाँ पे एक के बाद एक सामने आते हैं। उसकी आंखों में राहत झलक रही होती है, पेड़ और जंगल बढ़ रहे होते हैं, सब कुछ बढ़ रहा होता है और यही वो रिजल्ट था जो वो देखना चाहता था। लेकिन ये सिर्फ इतना था कि उसके सामने स्ट्रॉन्ग पावर वाले लोगों की जो क्वांटिटी थी उसमें तेजी से गिरावट आ रही होती है, लेकिन सभी जीवित और स्वस्थ होने में कैपेबल थे। हालांकि जॉन सब कुछ अच्छा चाहता था, लेकिन ये लॉन्ग टाइम तक नहीं टिका और ये दोनों जो आसपास के काफी सारे शहर होते हैं यहाँ पे मॉर्टल लोग एक दूसरे के खिलाफ लड़ने लगते हैं। जॉन इस फाइट में बिल्कुल भी इंटरफेयर नहीं करता, वो बस चुपचाप देख रहा होता है और अनगिनत लोग इस बैटल में मार चु-, मारे जा चुके होते हैं। चारों तरफ उथल पुथल मची हुई होती है और अकाल फैल चुका होता है, जो देखकर जॉन की आंखें अचानक ही हार्ड हो जाती है, जैसे वो कुछ समझ गया हो। जॉन तुरंत ही कहता है क्या ये नियम है और वास्तव में ह्यूमन बिहेवियर और डिवाइन बिहेवियर के बीच में कोई भी डिफरेंस नहीं। मैंने जो कुछ भी किया उसने केवल एक डायरेक्शन, डायरेक्शन को बदला, लेकिन लास्ट में अंत अभी भी नहीं बदला। ये लोग आखिरकार लड़के मर ही गए, यानी रेइनकार्नेशन का कारण और प्रभाव कभी भी नहीं बदलेगा और लाइफ और डेथ ये डिसाइडेड ही है। जॉन तुरंत ही कहते हैं यानी कि लाइफ और डेथ दोनों की एक डेस्टिनी है, लेकिन इसकी डेस्टिनी को नहीं बदला जा सकता, बस उस तक पहुंचने के रास्ते को बदला जा सकता है और चाहे रास्ता कोई भी हो उसका अंत उसी जगह पर होगा जहां आपकी डेस्टिनी चाहेगी। हालांकि यहाँ पे जोयान जैसे इन सभी थॉट्स को समझता है, अचानक ही जॉन को महसूस होता है कि उसकी बॉडी के अंदर डिवाइन कोई और पावर अचानक से इंक्रीज हो गई है, लेकिन बॉडी के अंदर जो गर्माहट थी वो कम हो चुकी है। जो देखकर जोयान तुरंत ही एक और क्विलक पिल को स्वेलो कर लेता है। इस टाइम पे जॉन को ऐसा लग रहा होता है कि सब कुछ जो नेचर के अकॉर्डिंग उसे नेचर के अकॉर्डिंग ही रहने देना चाहिए और नेचर को उसका काम करने देना चाहिए। साथ ही जॉन तो अपने दिल में यही सोचता है सभी जीवित चीजों के लिए जोयान की रिस्पेक्ट हमेशा से बरकरार है और साथ ही यही चीज सिक्स स्टेप पर जोयान के ब्रेक थ्रू की कुंजी भी है। लेकिन जब जोयान ने दूसरी क्विलक पिल स्वेलो की होती है तो जोयान अपने सामने एक बैटल को देखता है, बट उसने अब इंटरफेयर करना बंद कर दिया होता है। उसने देखा शहर गायब हो गया, फिर से अपेयर हुआ, स्ट्रॉन्ग लोगों के बीच फाइट फिर शुरू हुई। बैटल में काफी सारी सेक्ट और फैमिली डिस्ट्रॉय हुए, लेकिन उसके बाद और भी काफी पावरफुल सेक्ट और फैमिलीज अपेयर हुई जो पहले से भी ज्यादा सीरियस और स्ट्रॉन्ग थी। जो देखकर जॉन को समझ में आता है कि इंटरफेयर करना ही सबसे बड़ा डिजास्टर है। जो उस पोजीशन के लायक होगा वो अपने आप ही वहां पे सरवाइव करते हुए पहुंच जाएगा और नेचर उसे खुद चूज करेगा, आप उसे चूज नहीं कर सकते। जो देखकर जॉन फूट फूट का स्माइल करता है कि वास्तव में उसके अच्छे इरादे तो फेल हो गए और जॉन समझ गया होता है कि असली गॉड कभी भी अपनी मर्जी से इंटरफेयर नहीं करेगा, क्योंकि उन्हें बचाना अभी भी एक डिजास्टर है।
हालांकि जब जुआन अभी भी बड़बड़ा रहा होता है, उसका ऑरा धीरे धीरे बदल रहा होता है और जो यान जो कि नॉर्मल मोटर्स के कंपैरिजन में और ज्यादा बैड क्वी रखता है और क्योंकि वो योहानिस का रेनकार्नेशन है, वो एक स्ट्रॉन्ग लक भी रखता है, तो जुआन की जो ब्रेक थ्रू है वो उसके सेल्फ बिलीव और सेल्फ नॉलेज पर डिपेंड करती है। इसलिए जॉन का जो सिक्स स्टेप होता है वो गड़गड़ाते हुए पानी की तरह था जो ब्रेक हो जाता है, लेकिन जॉन क्योंकि इस टाइम पे अलग ही रियलम पे था, उसे इस पर ध्यान ही नहीं देना था, बल्कि वो तो पूरी तरह फॉर्चून कैब में इस एल्यूजन में डूबा हुआ होता है। साथ ही इसमें हर एक एल्यूजन का अपना एक अलग मतलब था और जो यान इसमें निहित मतलब और अर्थ को समझने और देखने की कोशिश कर रहा था। और अब जब पीछे मुड़कर देखें तो हम केवल एक मूवमेंट देख सकते हैं जहां पे केवल लाइफ एक पल है। इस टाइम पे जॉन जो पहाड़ की चोटी पर होता है, अचानक एक बच्चे के रोने की आवाज सुनता है। साथ ही इस कैओस वर्ल्ड के अंदर छोड़ दिए या बाहर फेंक दिए गए बच्चे बेहद आम थे और ये लावारिस बच्चा भी लिपटे हुए कपड़ों में होता है और रो रहा होता है जैसे वो जानता हो कि उसे छोड़ दिया गया है, इसीलिए वो जोर जोर से रो रहा था, यहाँ तक कि उसका छोटा सा चेहरा रोने से लाल हो गया होता है। साथ ही ऐसा लग रहा होता है कि वो सिर्फ तीन या चार महीने का है। साथ ही उसके रोने को सुनकर चारों तरफ क्रूएल बीस्टों की भूख जाग गई होती है। साथ ही कई भूखे भेड़िए धीरे धीरे सावधानी से आ रहे होते हैं और जॉन ने अपनी आंखें बंद कर ली होती हैं। वो इस पर ध्यान नहीं देना चाहता था, जिसके बाद चीखें उसके कान में गूंजती रहती है और ये देखने के बाद कि कोई खतरा नहीं, कई भूखे भेड़िए सीधे ही उछल पड़ते हैं और रोते हुए बच्चे की तरफ चल पड़े होते हैं। साथ ही उसके नुकीले दांत बच्चे से आधा फुट की दूरी पर होते हैं और एक पल में कई भूखे भेड़िए हिल गए होते हैं और जोर से उछलकर दूर जाकर गिरे होते हैं। साथ ही उनके मुंह से गुर्र गुर्राहट की आवाज निकलती है क्योंकि ये भूखे भेड़िए भी भूख से दर्द में थे, लेकिन ये तुरंत ही अपने पैरों के नीचे पूंछ दबाकर भाग जाते हैं। जिसके बाद उस बच्चे को एक फिगर ने अपने हाथ में पकड़ रखा होता है और वो जंगल से गायब हो गया होता है। साथ ही ये फिगर ऑब्वियसली आखिरी थी और जॉन इसे आसानी से जाने नहीं दे सकता था। जॉन ने देखा था तुरंत ये बच्चा शहर में ले गया होता है और एक भीड़ भाड़ वाली जगह पर रख दिया गया होता है, लेकिन अब कोई भी उसे लेकर नहीं जा रहा होता। देर रात तक आखिरकार इस बच्चे का रोना अब कमजोर हो गया होता है क्योंकि उसने एक दिन तक कुछ नहीं खाया पिया था। जॉन अंधेरी सड़क में क्रॉस लेग करके बैठा हुआ होता है, वो आगे बढ़ता है और उसे एक लड़की मिलती है जिसने अभी अभी बच्चे को जन्म दिया था। जॉन तुरंत ही कुछ सिल्वर कॉइन निकालता है और उस बच्चे के लिए कुछ दूध मांगता है, जिसके बाद वो लड़की तुरंत ही कहती है मुश्किल टाइम पे अनगिनत लावारिस बच्चे हैं, मुझे डर है कि सर ये आपका अपना बच्चा नहीं है। महिला काफी होशियार होती है और एक नजर में जॉन बता सकता था, आई मीन जॉन की पहचान बता सकती थी। हालांकि जॉन कोई भी रिप्लाई नहीं करता और घर में केवल ये लड़की और वो नवजात बच्चा था, जिसका मतलब था कि इसके पति का एक्सीडेंट हो चुका था। दूध पिलाने के बाद जॉन उस बच्चे को ले लेता है और वापस से यहाँ से चला गया होता है। दिन ब दिन जॉन उसे अलग अलग जगहों पर रखता है, लेकिन कोई भी इस बच्चे पर अपना दावा नहीं करता। साथ ही जॉन अक्सर उस बच्चे के लिए दूध मांगने के लिए उस लड़की के पास आता, लेकिन अब धीरे धीरे बच्चा बड़ा हो गया होता है। साथ ही इस बच्चे ने कपड़े पहने हुए जोयान को देखा होता है। इसकी आंखें एकदम साफ होती हैं और स्माइल करते हुए जॉन पर काफी ज्यादा मीठी तरीके से देख रहा होता है। साथ ही इस स्माइल ने जॉन को थोड़ा सा झिझकने पर मजबूर कर दिया था। साथ ही यहाँ पे जॉन ने ध्यान नहीं दिया होता कि इस बच्चे को स्माइल करते हुए देखकर उसके चेहरे पर भी स्माइल आ चुकी है, जिसके बाद जॉन फिर कभी उस बच्चे को सड़क पर लेकर नहीं जाता। अंततः कई सालों के बाद युद्ध शांत हो गया होता है।
और शहर जो होता है धीरे धीरे अपनी पिछली लाइफ स्टाइल पे आ चुका होता है, लेकिन अब लोगों की संख्या बहुत कम है। साथ ही सभी लोग काफी ज्यादा रिच और अच्छी लाइफ स्टाइल जी रहे थे, लेकिन इसकी तुलना में ये अब काफी ज्यादा वीरान भी लगता था। गली में कई बच्चों के खेलने की आवाज आती है। तभी एक आवाज आती है, ब्रदर जोयन, क्या आपके फादर दिन भर कुछ नहीं करते? एक बच्चा पूछता है। और जोयन नाम के लड़के का जो सिर होता है बिल्कुल किसी टाइगर जैसा होता है, उसकी बड़ी बड़ी आंखें नदी के साफ पानी की तरह। तभी वो बच्चा तुरंत ही कहता है, मेरे फादर ने कभी भी ऐसा नहीं कहा। साथ ही कई लोग कहते हैं मेरे फादर काफ़ी ज़्यादा चमत्कारी डॉक्टर हैं, किसी भी बीमारी का इलाज कर सकते हैं। ऐसा लग रहा था जियोयन का जो बचपन है वो कभी फीका नहीं पड़ा। साथ ही उसकी आवाज़ अभी बहुत बचकानी और प्यारी थी। मैंने सुना था कि मेरी माँ भी बहुत ज़्यादा बीमार थी और ब्रदर जियोयन के फादर ने ही उन्हें ठीक किया था। मेरे फादर अपने फादर को मेरी जान बचाने के लिए धन्यवाद दीजिएगा। जो देखकर जियोयन तुरंत ही कहता है, मेरे फादर ने कहा कि मैं तुम्हारी माँ का दूध पीकर ही जिंदा रहा हूँ, तो ये भी मेरे लिए एक उपकार है, इसलिए हम भाई हैं। जो देखकर वो बच्चा तुरंत ही कहता है, फिर आपका स्वागत है। और जोयन उसके कंधे पे कंधा डाल लेता है। साथ ही मुस्कुराते हुए काफी ज्यादा आराम से ये लोग अपनी लाइफ जी रहे होते हैं। हालांकि जब दोनों लोग बात कर रहे होते हैं तभी गली के बाहर से अचानक ही कुछ हंसने और उपहास की आवाजें आने लगती हैं। तभी एक बंदा कहता है, अरे क्या ये दोनों अनाथ नहीं हैं? एक की माँ नहीं और दूसरे का बाप नहीं। तुम दोनों के बीच एक अच्छा रिश्ता है, कहीं तुम्हारे माँ बाप के बीच चुपचाप कोई चक्कर तो नहीं चल रहा। हालांकि ये भी बच्चे ही हो, लेकिन इनमें से एक बड़ा था जो पहले से ही टीन एज तक पहुंच चुका होता है और उसके पीछे उसी एज के काफी सारे बच्चे होते हैं जिस टाइम पे गली में घूम रहे होते हैं। तभी जियोएन तुरंत ही कहता है, चोंग चैन सुआंग बकवास मत करो। दोस्तों जियोएन के बगल वाला बच्चा भी लाल हो चुका होता है, जो देखकर चैन सुआंग हंसते हुए कहता है, सी रैन क्या मैं गलत कह रहा हूँ? साथ ही ऐसा लगता था कि ये बंदा समझदार है, लेकिन इसके पास बुद्धि नहीं है और ये केवल मजे के लिए छोटे बच्चों को धमकाना पसंद करता है। तभी जोयन तुरंत कहता है, सीरन चलो, फादर ने हमें किसी भी मामले में गुस्सा होने से मना किया है। जोयन शांति से कहता है जैसे वो लंबे समय से ऐसी आवाजों का आदी हो चुका हो। जो सुनकर सीरन सहलाता है और जोयन के साथ जाने ही वाला था, लेकिन अचानक ही कई लोगों की आवाजें आती जो आगे बढ़कर उन दोनों को घेर लेते हैं। जो देखकर जोयन भुएं चढ़ाते हुए कहता है, चैन सुआंग तुम क्या करना चाहते हो? साथ ही जोयन अभी भी काफी शांत लग रहा था, लेकिन इस टाइम पे उसके हाथ काफी कांप रहे होते हैं। आखिरकार ये जो टीनेज के बॉयज थे ये काफी लंबे थे। वो तुरंत ही कहता, ओ तो तुम बेकरी में जाकर केक खरीदने जा रहे हो, ये काफी अच्छा टाइम है, तो यंग मास्टर हमें भूख लगी है, तो आप ये पैसे हमें क्यों नहीं दे देते? चैंग स्वांग एकदम कोल्ड वे में कहता है। जो देखकर जोएन तुरंत ही कहता है, तुम्हारी हमारे पैसे चुराने की हिम्मत कैसे हुई? भले यहाँ पे जोएन को डर लग रहा था, लेकिन वो झिझकता नहीं है। जो देखकर चैन सुआंग तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है, तो तुम हिम्मत क्यों नहीं करते और मुझे रोकते क्यों नहीं? और कई लोग सीधा ही एक्शन लेते हैं और सीरेन को यहाँ से बाहर फेंक देते हैं। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है, सीरेन जाओ डैडी को बुलाओ। जो देखकर सीरेन फूट फूट कर रोने लगता है, लेकिन यहाँ से रुकता नहीं बल्कि भाग जाता है। काफी टाइम के बाद ऐसा नहीं होता और सीरेन एक आदमी को उस गली पे लेके आता है। हालांकि इस टाइम पे चैन सुआंग और बाकी के लौंडे गायब हो चुके होते हैं।
और केवल जियो यान ज़मीन पर पड़ा हुआ होता है, जो देखकर आवाज़ आती है, अरे क्या तुम ठीक हो? वो आदमी नीचे बैठ जाता है और चिंतित नज़रों से उस बच्चे को देखता है। हालांकि भले ये बच्चा ज़मीन पर लेटा हुआ होता है, लेकिन धूल भरे पैरों के निशान इस पर बने हुए होते हैं। और जब वो इस परिचित आवाज़ को सुनता है तो सिर घुमाता है, उसकी नाक से खून आ रहा होता है, लेकिन चेहरे पर स्माइल होती है और वो तुरंत ही कहता है, पिताजी मैं ठीक हूँ, उन्होंने मेरे पैसे नहीं चुराए। जोयान एकदम प्राउडफुल तरीके से ऐसा कह रहा होता है, जो देखकर जोयान अचानक ही स्माइल कर देता है और उसे कसकर गले लगा लेता है। साथ ही वो इसके हाथों को पकड़कर तुरंत ही उसकी सारी चोटों को ठीक कर देता है, जिसके बाद जोयान तुरंत ही कहता है, अरे बेवकूफ लड़के, अगली बार उन्हें सीधे पैसे दे देना, इस तरीके से बेकार में पिटना अच्छी बात नहीं। जो देखकर जोयान तुरंत ही कहता है, लेकिन ये पहली बार था जब डैडी ने मुझे खरीदने के लिए कुछ कहा तो मैं डैडी को निराश नहीं कर सकता था। जो देखकर जोयान तुरंत ही कहता है, एनआर अब वास्तव में बड़ा हो गया है और काफी समझदार भी, लेकिन फादर को उम्मीद है कि तुम एक सेफ और प्रोटेक्टिव लाइफ जी सकते हो। वैसे भी पैसा उन चीज़ों के लायक नहीं जो तुम्हारे पास है, इसलिए याद रखना अगली बार अगर तुम लड़ नहीं सकते तो बस भाग जाओ। जो देखकर वो बच्चा तुरंत ही कहता है, फादर क्या आप मुझे मार्शल आर्ट सिखा सकते हैं ताकि फ्यूचर में मुझे कोई भी परेशान ना करे? वो एकदम सीरियस होकर जॉन से पूछता है, जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है, फादर केवल एल्केमी स्किल जानते हैं, क्या आप इसे सीखना चाहेंगे? जो सुनकर ये लड़का तुरंत ही स्माइल करते हुए अपना सिर हिला देता है और तुरंत ही कहता है, फादर लेकिन आनर मार्शल आर्ट ही सीखना चाहता है ताकि वो अपने फादर और छोटे ब्रदर सीरेन को बचा सके। जो देखकर जॉन स्माइल करते हुए कहता है, ठीक है फिर तुम जो चाहे सीख सकते हो। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और पलक झपकते लड़का यंग हो चुका होता है और मार्शल आर्ट फ्लोर पर काफी ज्यादा प्राउडफुल तरीके से खड़ा हुआ होता है। उसने अपनी इच्छा अनुसार मार्शल आर्ट सीखा, साथ ही जिसने एक बार उसे धमकाया होता है उसकी डेथ हो गई थी और इसे बहुत टाइम पहले कहा जा सकता था कि उसकी बॉडी को जंगली कुत्तों ने खा लिया था। साथ ही ऑब्वियसली उसके फादर ने उसे कहा था कि दुनिया में हर एक चीज किसी रीजन और इफेक्ट से होती है। तभी एक बंदा तुरंत कहता है, क्या ये बच्चा कुछ दिन पहले हैवीली इंजर्ड नहीं हो गया था, वो इतना जल्दी ठीक कैसे हो गया? तभी उसी के बगल से दूसरा बंदा तुरंत ही कहता है, डिवाइन एल्केमिस्ट जियो के एल्केमी स्किल के साथ ये ऑब्वियसली पॉसिबल है। साथ ही अगर उपभोग की बात की जाए, अफसोस की बात की जाए तो इस लड़के का टैलेंट अभी भी एवरेज है। मुझे डर है कि इसके लिए अभी भी कुछ भी करना मुश्किल होगा। दर्शकों की ओर से काफी सारी टिप्पणियां होती है, लेकिन लड़के की जो डिजायर होती है वो कम नहीं हुई थी, वो अभी भी कायम थी। यहाँ तक कि वो अपने से काफी ज्यादा लंबे अपोनेंट का सामना कर रहा होता है और पूरे जोश के साथ एक काफी कड़ी फाइट करता है, लेकिन अंत में यह बुरी तरीके से हार गया होता है। और जब भी ऐसा होता उसके फादर अपेयर होते और उसे पीठ पर ले जाते, जो देखकर वो तुरंत ही कहता, फादर क्या मेरे पास मार्शल, मार्शल आर्ट को कल्टीवेट करने का टैलेंट नहीं है? यहाँ पे जो जो यान जो यान से ऐसा कह रहा होता है। दूसरी तरफ जो यान, उसकी जो बॉडी होती है, जो यान अब यंग नहीं लग रहा होता, उसकी बॉडी में हालांकि यंग और एक आभास था, लेकिन उसकी लंबी दाढ़ी होती है और जब पहली बार यहाँ पर आया था उससे ज्यादा जॉन की एज दिख रही होती है।
साथ ही वास्तव में ऐसा नहीं था कि सीरेन की माँ ने कभी जोयान को प्रपोज नहीं किया और अपने प्यार का इजहार नहीं किया, लेकिन जोयान हमेशा ही चुप रहा, जिसके कारण आखिरकार उसने हार मान ली। दूसरी तरफ जोयान तुरंत कहता क्या तुम इतनी जल्दी हार मानना चाहते हो? जो देखकर जोयान तुरंत कहता नहीं, मुझे बस ये लगता है कि मेरे फादर के लिए एम्बेरसिंग है। हालांकि कंपटीशन के मैदान के अंदर ये यंग लड़का चाहे खून से लथपथ और कितना भी इंजर्ड क्यों ना हो, उसने कभी आंसू नहीं बहाए, लेकिन जब वो जो यान के साथ होता था तो वो खुद को काफ़ी दोषी महसूस करता था। उसे दूसरों की राय की परवाह नहीं थी कि लोग और दुनिया क्या कहती है। वो उसके जीतने पे खुश या हारने पे नाराज। उसके लिए वास्तव में इतने सारे दर्शक नहीं थे। जब तक जो यान खुश था वो खुश है। दूसरी तरफ जॉन सीधा ही कहता है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता तुम्हारी सक्सेस या तुम्हारा फेलियर, मैं तुम्हारे साथ हूँ। साथ ही तुम्हें लाइफ में सेटिस्फाइड होना चाहिए। आनर तुम अभी भी काफ़ी ज़्यादा यंग हो और तुम जो करना चाहते हो तुम उसे कर सकते हो। उसे करने के लिए तुम्हारे पास अभी भी बहुत टाइम है, तो पीछे मुड़कर देखने की कोई ज़रूरत नहीं। जब तुम एटीन ईयर्स के हो जाओगे तो तुम्हारे फादर तुम्हें टहलने के लिए बाहर ले जाएंगे। जॉन उस बच्चे को अपनी पीठ पर बैठाकर ध्यान से ऐसा बोल हो रहा होता है और कोई भी आवाज़ नहीं आ रही होती, लेकिन धीरे धीरे इस बच्चे की ब्रीथ को महसूस किया जा सकता था जिसकी चोटें न जाने कब ठीक हो गईं, लेकिन बेचारा थकावट के कारण सो गया होता है। हालांकि इस लड़के की जो टैलेंट थी वो एवरेज थी, लेकिन वो फिर भी अपने फादर को फॉलो करता था। साथ ही उसने वही किया जो वो करना चाहता था, चाहे वो कितनी भी दूर तक जा सकता हो। वो अपने थॉट के साथ कमिटेड रहा, जिसके कई सालों के बाद ये लड़का आखिरकार एक यंग मैन में बदल जाता है। हालांकि ये बहुत पावरफुल नहीं था, लेकिन उसकी बॉडी काफ़ी हद तक मजबूत थी। यहाँ तक कि जब तक लिडोंग शहर के ऊपर आसमान में दो रेनबो नहीं दिखाई देते, पूरा लिडोंग शहर कांप रहा होता है। यहाँ जो एन एक्साइटेड तरीके से गेट पर खड़ा हुआ होता है और हवा में लड़ रही दो फिगर को देख रहा होता है। वो तुरंत ही कहता है उड़ते हुए, क्या ये दो लेजेंडरी गॉड्स हो सकते हैं? जो एन एक्साइटेड होता है। उसकी पूरी बॉडी कांप रही होती जबकि जोएन शांति से बैठा चाय पी रहा था। दूसरा ये जमीन भी बुरी तरीके से कांप रही होती, लेकिन जोयान के सामने की मेज अभी भी एकदम स्टेबल थी। दोस्तों जोएन तो इस आसमान में हो रहे बैटल को देखते हुए पूरी तरीके से अट्रैक्ट हो रहा था। तब इस टाइम पे एक ट्रांसपेरेंट पाम अटैक सीधे ही नीचे गिरता है और एक पल में शहर में का कैओस मच चुका होता है और एक स्ट्रॉम स्ट्रॉम शुरू हो चुका होता है। और अगर ये अटैक वास्तव में लिंडोंग शहर से टकराता तो कम से कम आधा शहर तो डूब ही जाता। जो देखकर जोएन तुरंत ही कहता, फादर भागो। जोएन ने हवा में चल रही बड़ी सी पाम को देखा होता है। उसे पता था अब ये वो लेवल नहीं है जिस तक वो पहुंच सकता था, क्योंकि जियो कैन जोएन बिना किसी सेक्ट और फैमिली के अभी तक डूकुई के टच तक में नहीं आया था। जो देखकर जोएन सिर हिलाते हुए कहता, क्या तुम्हें लगता है कि तुम यहाँ से भाग सकते हो? और पलक झपकते ही अपने सामने कई पाम अटैक को देखकर जोएन कांप उठा होता है। हालांकि वो अभी भी एक यंग लड़का था, लाइफ और डेथ का सामना करते हुए भला वो कैसे नहीं डर सकता था। लेकिन उसी टाइम पे ये बड़ी सी पाम अटैक हवा में रुक जाती है और चकनाचूर हो जाती है। दूसरी तरफ ये दो लोग जो सिटी में लड़ रहे होते हैं अचानक ही नीचे की तरफ देखते हैं और आवाज आती है, यो हाइनेस।
क्या आप हमें रोकना चाहते हैं? इन दोनों ने लड़ना बंद कर दिया तो किलिंग इंटेंट और के साथ नीचे जो यान की तरफ देखा होता है। दूसरी तरफ इन लोगों ने आखिरकार लड़ना बंद कर दिया होता है क्योंकि एक प्रेशर ने इन्हें घेर लिया था। हालांकि इनका जो प्रेशर था उसके कारण सिटी के जो लोग होते हैं उन्होंने घुटने टेक दिए होते हैं और जो ये इनके लिए भी यही सच था और वो घुटने ही टेक रहा होता है कि अचानक ही एक हाथ उसे सहारा देता है, जिसके बाद जोयान तुरंत ही कहता है चलो ये हमारे जाने का टाइम है। लेकिन जोयान हमेशा से सोचता था कि उसके फादर केवल एल्केमी एक्सपर्ट हैं। हालांकि जैसे ही वो अपने पैरों को आगे बढ़ाता है उसे महसूस होता है कि उसकी बॉडी हवा में उड़ रही है और वो उन दोनों के सामने आ गया है। जब जियोएन नीचे देखता है तो वो हवा में ऊपर होता है और जमीन से सैकड़ों फीट ऊपर। अपने सामने के सीन पर उसे बिलीव भी नहीं हो रहा होता, जो देखकर ये दोनों बंदे तुरंत ही कहते हैं अगर तुम हमें रोकने की हिम्मत करोगे तो हम पहले तुम्हें मारेंगे। ऐसा लग रहा होता दोनों मिलकर पहले जोयान को मारना चाहते थे और ये रेनबो में बदलकर जोयान की तरफ दौड़ भी पड़ते हैं। जो देखकर जो जोयान होता है वो तुरंत ही कहता है फादर सावधान रहें। जोयान तो घबरा गया होता है। हालांकि जैसे ये दोनों वापस जोयान और जोयान के क्लोज आए होते हैं, जोयान अपने हाथ को हल्का सा हिलाता है और अचानक ही हवा में टकराने की आवाज़ और ये दोनों लोग ब्लड मिस्ट में ब्लास्ट हो चुके होते हैं। जोयान जब इस सीन को देखता है तो वो हैरान हो चुका होता है। यहाँ तक कि जोयान की हरकतों को लीडोंग शहर के अनगिनत लोगों ने देखा होता है। यहाँ तक कि सीरेन की माँ भी इसमें शामिल थी। उसकी आंखें में कोई भी हैरानगी नहीं होती, जैसे कि वो पहले ये सब देख चुकी हो और इसका अंदाजा लगा चुकी हो। तो चलो गाइस, इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि जोयान इस एल्यूजन में आखिरकार क्या करता है, क्योंकि जोयान की तो लंका लगी पड़ी है। जोयान एक और बच्चे का बाप हो गया। तो bye bye friend family, good afternoon, I am good night, tata bye bye.